सभी को मेरा नमस्कार। मैं Deepa Dasila Bisht अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको ऐसे प्लांट के बारे में बताऊंगी जो हमारे गार्डन में लगभग चार पाँच सालों से हमने लगाया हुआ है। इस प्लांट की खासियत यह है, ये पेरिनियल है, यानी कि बहुवर्षीय पौधा है। एक बार अगर आप लगा दें अपने गार्डन में तो ये आपको मीठे मीठे, खट्टे मीठे, रसीले फल देता रहेगा। तो इस प्लांट का नाम है रसभरी। तो रसभरी जो है, रस से भरा हुआ fruit इसमें लगता है, बिल्कुल टमाटर के कलर का। अन्य नाम इसके हैं गूसबेरी, ग्राउंड बेरी और गोल्डन बेरी के नाम से भी यह जाना जाता है। जनरली इसको रस भरी के नाम से लोग जानते हैं। तो हमारे पहाड़ों में ये बहुत कम इसकी खेती मैंने सुनी है, नहीं करते हैं यहाँ के लोग, लेकिन ये हर रीजन पे, चाहे टेम्परेट रीजन हो चाहे ट्रॉपिकल रीजन हो, गर्म एरिया ठंडे एरिया, दोनों में यह बहुत अच्छी पैदावार देता है और इसकी मार्केट वैल्यू भी बहुत अच्छी है। तो ये जो fruit है, इसको देखिए मैंने कट करके रखा है। ये ये गोल्डन कलर का, गोल्डन येलो कलर का इसका, और जब बहुत ज़्यादा पक जाता है तो यह बिल्कुल ऑरेंज कलर दे रहा है। तो ये जो इसके मैंने ये कट करके रखा है तो इसमें सीड दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल टमाटर की तरह, और अंदर पल्प से भरा हुआ है। और इसका जो स्वाद होता है वो जब एक fruit आप खाएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, तो मैंने फिर लगेगा आपको मैंने इस टाइप का कौन सा fruit खा रखा है। फिर दूसरा fruit, तीसरा fruit खाने के बाद आपको लगेगा इसको, इसमें मैंगो का भी टेस्ट आ रहा है, अनानास का भी टेस्ट आ रहा है, टमाटर का भी टेस्ट आ रहा है और अन्य फ्रूट्स के भी इसमें टेस्ट आते हैं, ऑरेंज का भी टेस्ट आता है। तो ये इस fruit की बात मैं बताऊंगी कैसे ये इसमें सबसे पहले ये बुश देखो, एक झाड़ी नुमा जब आप एक बार लगा देंगे बिल्कुल झाड़ी की तरह ये इतना बड़ा हो जाता है। ये हमारे वहाँ नौ दस प्लांट इस छत में जो हमने गार्डन बना रखा है उसमें लगे हैं। और इसका जो कच्चा fruit है ये कैसा दिखाई दे रहा है, बिल्कुल जैसे कि कैप्सिकम। ये देखिए, शिमला मिर्च की तरह ऐसा लग रहा है कि ये शिमला मिर्च कुछ अलग वैरायटी का शिमला मिर्च होता होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। ये पेपर ही जो बाहर का जो कवर है इसका, ये पेपर ही होता है। <clears throat> इसमें बात क्या है, इसमें फ्लावरिंग, पहले मैं फ्लावरिंग से स्टार्ट कर देती हूँ। ये जो इसमें फ्लावर है, येलो कलर के फ्लावर होते हैं इसमें, और येलो कलर का बेल शेप्ड फ्लावर अकेले, ये सॉलिटरी फ्लावर है। धूप की वजह से सुबह सुबह दिखाई नहीं दे रहा। ये देखिए, इसमें येलो कलर का फ्लावर लगा है। और उसके बाद ये जो येलो कलर का फ्लावर है, इसके अंदर अगर हम देखें तो स्पॉट है ब्राउन कलर का और पर्पल कलर का स्पॉट हमको दिखाई दे रहा है। तो ये अकेले अकेले बेल शेप्ड फ्लावर है। टमाटर और आलू कुल का पौधा है ये, सोलेनेसी और सोलेनेसी फैमिली का पौधा है। <clears throat> इसका जो बॉटनिकल नेम है वो फिजेलिस परूवियाना, फिजेलिस परूवियाना इसका बॉटनिकल नेम है। देखिए ये राइपनिंग fruit यहाँ पर पका हुआ है। ये इसका पेपर ही, ये बाहर से कवर है। आप इसको बिना धोए भी आप खा सकते हैं। ये पेपर आपको हटाना पड़ेगा इस तरह से। ये देखिए, ये गोल्डन येलो कलर का fruit आपको दिखाई दे रहा है। कम से कम इसका वज़न अगर नाप तोल के देखो, 20 किलोग्राम, कोई तीस, सॉरी 20 ग्राम का, 30 ग्राम का, 50 ग्राम का लगभग जब बड़े हो गए तो बिल्कुल इस प्रकार का ये ये देखिए गोल्डन येलो कलर, बिल्कुल रस भरी, बिल्कुल रस से भरा हुआ fruit है। और इसके लीफ अगर देखो, हार्ट शेप लीफ है और वेलवेटी, बिल्कुल गद्दीदार लीफ है। <clears throat> उसके बाद जब फ्लावर ये बड़ा हो जाता है तो जो इसके बाहर के जो कैलिक्स हैं, बाहर का जो बाह्य दल है, ये भी लगभग लगभग ये बढ़ता ही जाता है और इस तरह से प्रोटेक्ट करता है। ये देखिए यहाँ पर बड़ा हुआ है और ये भी बढ़ता ही जा, जाता है। ये ये भी बढ़ गया है और धीरे धीरे ये फ्लावर जो अन्य पार्ट्स इसके गिर जाएंगे और उसके बाद ये लग गया इसके अंदर सीड और बाहर से जो हमारा सबसे बाहर बाह्य दल है वो भी बढ़ के फ्यूज्ड हो जाते हैं और एक कवर कर लेते हैं, अंदर से फ्लैशी fruit होता है उसको कवर कर लेते हैं। जब ये पक जाता है, राइपनिंग स्टेज में हो जाता है, तो फिर उसके बाद ये fruit हमारे, ये देखिए आप इसको बाहर का जो कवर है इसको हटा दीजिए और इसको आप आराम से खाइए। और देखिए इसमें भरपूर मात्रा में जो है आयुर्वेदिक गुण है, बहुत सारी बीमारियों का इलाज इससे होता है। जो कहते हैं कि डायबिटिक पर्सन होता है उसके लिए तो ये वरदान साबित है। उसके लिए कहते हैं रामबाण की तरह वो एक कारगर है और उसका ब्लड शुगर कंट्रोल हो जाता है। <clears throat> इसमें जो है पॉलीफिनॉल्स पॉलीफिनॉल्स की वजह से हमारा जो हृदय प्रणाली है वो बिल्कुल सही रहती है। हृदय संबंधी बीमारियाँ और ब्रेन संबंधी बीमारियाँ और कैंसर संबंधी बीमारियाँ भी कंट्रोल की जा सकती हैं। प्रोस्टेट कैंसर में ये बहुत अधिक मदद करता है। और इसमें विटामिन्स की बात करें, विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन डी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। विटामिन ए होने की वजह से आपके आई विज़न जो है, कैरेट, इसमें कैरेटोनोइड्स होता है, आई विज़न बिल्कुल धीरे धीरे उसमें सुधार हो सकता है। और आँखों के नीचे जो आपका ब्लैक ब्लैक पड़ा हुआ है वो भी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसके अलावा विटामिन सी अगर इसमें है, खट्टा मीठा होता है और गर्मियों में तो बिल्कुल मीठा ही होता है, तो इसको अगर आप लोग लेंगे तो आपकी स्किन बिल्कुल हेल्दी हो जाएगी और फटने से बच जाएगी। विटामिन डी इसमें है तो आपकी हड्डियाँ मजबूत होती हैं। इसके अलावा इसमें जो ये जो बाहर का छिलका है, ये बाहर का छिलका बिल्कुल बहुत सॉफ्ट है, पेक्टिन फाइबर इसमें पाया जाता है। इसके वजह से आपके कब्ज संबंधी बीमारियाँ भी आपकी दूर हो जाती हैं। बिल्कुल आपका जो मोशन होता है फीकल मटेरियल का, वो बिल्कुल सही रहता है। तो पेट संबंधी जो बीमारियाँ, पाचन संबंधी बीमारियाँ भी आपको नहीं होती है। तो इसका सेवन कीजिए। और एक बार इसको कैसे, जैसे मार्केट में आता है ये, यहाँ तो बहुत कम मैंने देखा है पहाड़ों में, ये जो गर्मी के सीज़न में ये बहुत अच्छी फ्रूटिंग देता है। तो तब वहाँ से आप ले लीजिए fruit को इजीली, जैसे हम टमाटर का टमाटर की पौध तैयार करते हैं, ऐसे आप इसकी पौध तैयार कर सकते हैं। और एक बार लगा देंगे, उसमें थोड़ा खाद पानी आप दे देंगे तो आपका ये सालों साल फल देता रहेगा। और आप इसका स्वाद लीजिए, बीमारियों से भी छुटकारा पाइए, अपने आप को भी और पर्यावरण को भी स्वस्थ रखिए। तो इस प्रकार से अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो अंत में आप सभी का मैं धन्यवाद करती हूँ।